हेलो दोस्तों, welcome to cyber tech और मैं हूं आपका दोस्त ejaz shah. फ्रेंड्स, shiba inu को एनालाइज करेंगे यहां पर और आप देख सकते हैं कि Shiba Inu की जो market रैंकिंग है उसमें तीन नंबर्स का डिफरेंस आ गया है, मतलब उसकी डाउन हुई है market कैप। और market कैप इस वक्त दोस्तों तकरीबन सवा ग्यारह बिलियन डॉलर जो है वो हो गई है। ज़्यादा इतनी भी चेंज नहीं हुई, लेकिन कुछ ना कुछ हुई है और इसका जो डिफरेंस है वो हमें शो होता है यहाँ पर। आप यहाँ पर देख सकते हैं ये डाउन साइज में अभी भी चल रही है। लेकिन दोस्तों अगर ये वन डे का चा मतलब ये वन डे की प्रोग्रेस है एक दिन की, अगर इसको सही तरीके से देखा जाए तो कम से कम हम इसको जो है ना वो वन ईयर में कर देते हैं। ये वन ईयर में इस तरह आपके सामने आ जाएगा यहाँ पर चार्ट। इसको ट्रेडिंग व्यू पे अलग से देखेंगे ताकि आपको वहाँ पर मैं मुख्तलिफ चीज़ें जो है वो समझा सकूँ। तो ये यहाँ पर प्रोग्रेस है Shiba की। लेकिन दोस्तों जो एक्चुअल चीज़ है आज की स्पेशल वो ये है कि Shiba के एन जो है वो आज ही लॉन्च होने हैं Shiba swap पर। मतलब Shiba swap से आपको एक लिंक मिलता है, अलग से भी एक लिंक है, वहां पर आप एन जो है वो दोस्तों बाय कर सकते हैं। लेकिन बाय करने के लिए आपको चाहिए होगा leash, और leash की प्राइस में जो दोस्तों पिछले 24 घंटे में फ़र्क आया है ना, सिर्फ अगर उसको ही देख लें तो वहां से पता चलता है कि एन को लेकर crypto market में कितना बड़ा भौचाल मचा हुआ है। आप सिर्फ यहां पर देख लें, Shiba Inu की प्राइस आपको डाउन नजर आती है, लेकिन आप अगर leash को देखेंगे तो leash जो है वो आपको 9.12% ऊपर नजर आता है, ठीक है, मतलब इसकी प्राइस बढ़ी है। वैसे अगर 24 आवर में देखें तो दोस्तों इसकी प्राइस जो है वो 3200 डॉलर तक चली गई थी। अब ये 15-20 दिन पहले की दोस्तों बात है कि जब ये ओनली 700 डॉलर का मिल रहा था और उस वक्त मैंने वीडियो बनाई थी, मैंने कहा था कि इसको बाय कर लें क्योंकि इस टोकन का कुछ पता नहीं है, इसने अपना हाई 8000 डॉलर तक बनाया हुआ है। अगर आपके वॉलेट में ये टोकन थोड़ा बहुत होगा तो आपको बहुत ज़्यादा फ़ायदा दे सकता है। वेल, ये आपके सामने है। अब यहाँ पर आप देख सकते हैं इसकी प्राइस में कितना फ़र्क आया है। मैं इसको ऑल टाइम कर देता हूँ, वन मंथ का कर देता हूं ताकि आपको समझ में आ जाए। आप यहां पर देख सकते हैं दोस्तों इसकी प्राइस जो है वो मैं कह रहा था, मतलब अभी आप देख सकते हैं 881, ठीक है। इससे पहले यहाँ पर देखें तो 762 और यहाँ पर देखें तो 760 और फिर अगर यहाँ पे देखें तो इसकी प्राइस आपको सेवन सिक्स हंड्रेड मतलब 600 और 700 के अराउंड चलती हुई नजर आएगी यहाँ पर, ठीक है। और ये डेट आप देख सकते हैं ट्वेंटी फर्स्ट सितंबर की बात चल रही है, ये जो मैं आपको दिखा रहा हूँ, ठीक है। और एक वीक का कर लें अगर leash को तो आपको यहाँ पर नजर आएगा दोस्तों, सिर्फ यहाँ पर अगर आप देखें तो 1600 डॉलर जो है ना इसकी उस वक्त प्राइस थी, ठीक है। और ये बात है सेवेंथ ऑफ अक्टूबर की। सेवेंथ अक्टूबर को ये डे मतलब एक हफ्ता पहले इसकी प्राइस ये थी और अभी जो है वो ऑलमोस्ट इसकी प्राइस डबल हो चुकी है। वेल, और ये सारा कुछ दोस्तों एन के लिए है। एन में क्या चल रहा है दिखा देता हूं मैं आपको।
ये आप देख सकते हैं दोस्तों कितनी एक्साइटमेंट है यहाँ पर। अगर आप देख लें ये सारी एनएफटीज हैं दोस्तों। अब टोटल एनएफटीज जो market में लॉन्च होनी है वो कितनी होगी, यहाँ से जो इकोसिस्टम को क्या फ़ायदा होगा दोस्तों, ये मैं अपनी प्रीवियस वीडियो में ऑलरेडी आपको बता चुका हूँ, लेकिन यहाँ पर मैं थोड़ा अगेन आपको बता देता हूँ। उससे पहले एक चीज़ आपके साथ शेयर करना बहुत ज़रूरी है, वो आप यहाँ पर देख लें। ये आप देख सकते हैं दोस्तों, we got some important information to share, मतलब एनएफटीज के बारे में, ठीक है, आपके साथ शेयर की जा रही है। We know that everyone has been anticipating this uh, release and to put everyone at ease, we will not be releasing the Shiboshis today, yet we are excited to provide information for this launch. ठीक है, तो अब दे रहे हैं भाई क्या होगा, होगा क्या। रिलीज डेट थर्सडे अक्टूबर 14 2021, तो आज, आज थर्सडे भी है और 14 भी है, किसी भी वक्त ये आ सकते हैं। No hours will be announced, मतलब उसमें कोई घंटे वगैरह नहीं बताने, टाइम एग्जैक्ट नहीं बताना। दूसरे नंबर पर यह कि only MetaMask will be supported. ठीक है, अगर आप बाय करना चाहते हैं दोस्तों, आपके वॉलेट में अगर लीश है तो आप इसको बाय कर सकते हैं। लेकिन अब जब बाय की बात आ गई है ना, तो बहुत सारे दोस्त यहाँ पे परेशान होंगे और सोच रहे होंगे कि हम क्यों, मतलब इसको एनएफटीज को क्यों बाय करें, ये कार्टून अजीब किस्म के हम बाय करके अपने पास रख लें और यहाँ पे इतना पैसा खर्च करें क्यों। तो दोस्तों मैं थोड़ा आपको यहाँ पर बता देता हूँ। नंबर वन, कुछ दोस्तों ने पूछा भी था कि एक्चुअली एनएफटी होती क्या है, एजाज भाई ये भी बता दें। तो दोस्तों यहाँ पर देख लें कि एनएफटी क्या है। A non fungible token NFT is a unique digital asset that represent ownership of real world items like art. ठीक है, आपका जो आर्ट है वो आप बाय करते हैं और आपके फॉर एग्जांपल आप किसी जो है ना वो मुसव्विर का, किसी चित्रकार का, पेंटर की आप एक अच्छी सी पेंटिंग बाय करते हैं। आपने कोई दस हज़ार डॉलर में कोई अच्छी सी पेंटिंग बाय कर ली और अपनी दीवार पे लगा ली, तो दीवार पे वो आपको पैसे नहीं कमा के दे रही होती, लेकिन वो एक आर्ट होता है तो आप उससे प्यार करते हैं और आप दस हज़ार डॉलर की या पाँच हज़ार डॉलर की या कितने की भी आप बाय कर लेते हैं। तो ये भी बिल्कुल उसी तरह होता है, लेकिन ये सारा काम दोस्तों ब्लॉकचेन पर होता है। वो चीज़ आपके पास होती है, किसी और के पास नहीं होती, इसलिए यहाँ पर खर्चा होता है। और ये भी एक तरह का टोकन है जिसको नॉन फंजिबल, मतलब नॉन फंजिबल से मुराद दोस्तों ये है कि ये इसकी कॉपी नहीं की जा सकती, जबकि ये जो हम टोकन दोस्तों बनाते हैं इनकी कॉपी बनाई जा सकती है। ये जो टोकन है, एक तो कॉइन की कॉपी नहीं होती जिस तरह बिटकॉइन और डिफरेंट कॉइन्स हैं, और दूसरी दोस्तों नॉन फंजिबल टोकन की नहीं होती। फंजिबल टोकन जिस तरह के टोकन आजकल market में चल रहे हैं, जैसे खुद shiba inu है तो इसकी कॉपी बनाई जा सकती है। दूसरी एक बात आपसे शेयर करना बहुत ज़रूरी है दोस्तों, वो ये है, यहाँ पर आप देख लें, मैं ये पूरी इसकी डिटेल में नहीं जाऊंगा क्योंकि बहुत ज़्यादा लंबी हो जाएगी, इसलिए आप देख सकते हैं यहाँ पर कि टोटल जो market कैप है ना दोस्तों 2020 की, आप यहाँ पर देख लें 2020 और सितंबर 2021 की बात, ठीक है, 1.5 ट्रिलियन market, मतलब ये एनएफटीज की market है, एनएफटीज में इतनी Investment हो चुकी है ऑलरेडी। तो एनएफटी को आप ऐसे ही मत समझे, ठीक है। मेरे कहने का मकसद यह है कि फॉर एग्जांपल अभी मैं कुछ लीश देकर अगर बाय कर लेता हूं एक एनएफटी, तो पॉसिबल है कि वो एनएफटी मुझे दस हज़ार डॉलर या बीस हज़ार डॉलर या पचास हज़ार डॉलर भी कमा के दे दे, आगे से जो है ना वो इतने में बिक जाए। इसलिए लोग ज़्यादा से ज़्यादा अर्ली इसको बाय करना चाहेंगे। जैसे जैसे इसके जो ऑनर्स हैं दोस्तों चेंज होते जाएंगे, शिबा भी बर्निंग होगी और दोस्तों इनके नेम भी चेंज होंगे और इनकी प्राइस भी बढ़ती जाएगी।
उसके बाद यह है कि mint will be available at first day, मतलब इसकी मिंटिंग जो है वो फर्स्ट डे हो सकती है। उसके बाद market and upgrade names will be implemented, name वगैरह जो है वो आप देख सकते हैं यहाँ पर। This upgrade will onboard a few days later, कुछ दिनों के बाद होगा। Duplicate names will show a disclaimer but won't lose your gas fee during the process. तो आप ड्यूरिंग प्रोसेस जो है वो गैस फीस वगैरह जो है वो आप लॉस कर सकते हैं। और दूसरे नंबर पर यह है कि डुप्लीकेट नेम वगैरह हो सकता है, वहां पर आपको एक डिस्क्लेमर जो है वो शो हो जाएगा। In case two people compete, यहाँ पर दोस्तों ये जो है वो ये है कि दो बंदे या दो बायर जो है वो एक ही नाम रखते हैं अगर एनएफटी का, तो उसका कंप्लीट होगा जो कि हायर गैस फीस देगा वहां पर। और यहां पर एक एड्रेस दिया हुआ है शिबोसीज डॉट कॉम का, शिबा स्वैप के साथ रिलेटेड है। तो ये सारी चीज़ें मैंने आपको बतानी थी। दूसरे नंबर पर बहुत ही अहम चीज़ है, वो भी आप सुन लें। अब ये एड्रेस जो है ना, यहाँ से दोस्तों आप जहन में अपने रख लें, इसमें थोड़ा भी अगर डिफरेंस हो तो आपने उस पर नहीं जाना, क्योंकि be aware of scam sites, इस तरह की बहुत सारी स्कैम साइट्स जो है वो ऑलरेडी आ चुकी हैं और अपनी बनाई हुई और अजीब किस्म की जो वो एनएफटीज हैं वो सेल आउट कर रहे हैं, तो आपने इसके हत्थे नहीं चढ़ जाना। और इन दी एंड आप देख सकते हैं SHIB burn is always hundred USD price taken from SHIB USDT, ठीक है। तो हंड्रेड डॉलर की शिबा जो है वो हर वक्त बर्न होगी जब इसका नाम चेंज होगा। उसके बाद दोस्तों बहुत ही ज्यादा देख रहे हैं आप यहाँ पर, ये जो रॉबिन हुड को दोस्तों एप्लीकेशन लिखी गई है, यहाँ पर आप देख सकते हैं two lakhs forty two thousand four hundred and eleven signatures यहाँ पर हो चुके हैं और कंटिन्यूसली आप देख रहे हैं नंबर चेंज हो रहे हैं। यहाँ पर आपने अभी तक अगर दोस्तों यहाँ पर साइन नहीं किया तो काइंडली आकर कर दें, इसका लिंक नीचे डिस्क्रिप्शन में मौजूद है। उसके बाद दोस्तों ये आप देख सकते हैं एक और एक्सचेंज जिसने शिबा को लिस्ट कर दिया है, आपके सामने है और इसका नाम है कॉइन रैबिट, ये भी न्यूज़ है। इसके अलावा गेट डॉट आई ओ दोस्तों ये बहुत बड़ी एक्सचेंज है, इसने लीश को अपने पास लिस्ट कर दिया है, ठीक है। यहाँ पर आप देख सकते हैं ये आपके सामने है just in gate dot I O, gate dot I O list leash. तो अब लीश की एडॉप्शन कह लें या फिर लीश की लिस्टिंग जो है या एक्सेप्टेंस जो है दुनिया में बढ़ती जा रही है। अब इसका मतलब यह है दोस्तों कि लीश को अगर एक्सेप्टेंस मिलती है तो आप समझिए कि शिबा की एक्सेप्टेंस में इंक्रीजमेंट हो रही है दोस्तों, और अल्टीमेटली होगी। जितनी ज़्यादा यूटिलिटी बनाएंगे ये अपने अपने टोकन इन टोकन्स की, तो उतना ही ज़्यादा एक्सेप्टेंस दुनिया में आएगी दोस्तों। अब यहाँ पर एक और यूटिलिटी बनाई गई है शिबोशीज के जरिए, तो जाहिर सी बात है दुनिया मानेगी, क्यों नहीं मानेगी। और यहाँ पर आप देख सकते हैं लीश के लिए दोस्तों कॉइन बेस वॉलेट जो है वो आप यूज़ कर सकते हैं और उसमें भी हो सकता है। ये है ऑप्शन आपके सामने देख सकते हैं, कॉइन बेस वॉलेट यूज़ कर सकते हैं आप लीश के लिए। और ये मैं दोस्तों आप आपसे बात कर रहा था कि स्कैमर से बचिएगा, आपके सामने है ये। और इस तरह की जो वेबसाइट अगर आपको मिले, ये फॉर एग्जांपल शिबा एनएफटी लिखा हुआ है, ठीक है, तो ये एक फेक वेबसाइट है जहां पर आप लुट जाएंगे, आपके पैसे जो है वो चले जाएंगे। यहाँ पर आपने नहीं आना, ऐसी किसी भी चीज़ के हथे नहीं चढ़ना। अब मैं आपको लेकर चलता हूं दोस्तों एक्चुअली शिबा की प्राइस पर। <laughs> मज़े की बात यह है कि अच्छा, कल मैंने इसको नेचुरल पढ़ दिया था तो किसी दोस्त ने कहा था कि भाई ये न्यूट्रल है, तो मैंने वाकई देखा है ये एक्चुअली न्यूट्रल है दोस्तों। कल मैं तबीयत ख़राब थी इसलिए हो गया था। वेल शिबा अभी भी आपको दोस्तों स्ट्रांग बाय में नज़र आता है वन डे में, जबकि इसका चार्ट कुछ और ही बता रहा है। मैं मतलब मुझे लग रहा है कि इसका चार्ट अब नीचे चली जाएगी इसकी प्राइस, लेकिन यहाँ पर मूविंग एवरेज हमें जो 11 बाय के सिग्नल मिल रहे हैं, एक न्यूट्रल मिल रहा है और एक सेल का मिल रहा है, ओनली वन। जबकि समरी तो ठीक है ये हो जाएगी। और फिर यहाँ पर अगर ऑसिलेटर को देखें तो ओनली वन बाय का सिग्नल मिल रहा है, दो सेल के, एट न्यूट्रल हैं, तो यहाँ से ये हो गया कि न्यूट्रल पर खड़े हैं, ये कांटा जो है न्यूट्रल पर रुका हुआ है, तो बाय और स्ट्रॉन्ग बाय का सिग्नल हमें मिल रहा है। इसका मतलब ये है कि मुझे ऐसा लगता है कि आने वाले एक दो दिन में और भी मतलब इसकी प्राइस गिरने वाली नहीं है, कम से कम एक दिन तो ये यहाँ पर रहेगा। अब इसको फोर आवर में कर लेते हैं, तो आप देखिए फोर आवर में भी कोई ज़्यादा चेंज आप, आपको नज़र नहीं आएगा। वन आवर में देख लें, वन आवर में अगर आते हैं तो आपको सेल का ऑप्शन मिलता है, लेकिन ये वन आवर की कैंडल पर कोई एतबार नहीं होता, थर्टी मिनट पर उससे भी ज़्यादा मतलब उससे भी कम होता है, तो यहाँ पर हम ये नहीं कर सकते। ये वन आवर का चार्ट दोस्तों मैंने खोला हुआ है, आप देख सकते हैं प्राइस जो है वो कंटिन्यूअसली एक रेंज में चल रही है और रेंज आपको क्या मिल रही है, तो ये रेंज है दोस्तों, अगेन यहाँ पर जा सकती है प्राइस और इसकी इस रेंज में ही चलने वाली है। अगर डाउन जाती है तो फिर तो अच्छी खासी डाउन आ सकती है और डाउन के लिए भी मैं एक सपोर्ट लाइन बना के आपको दिखा देता हूँ। इसकी प्राइस दोस्तों अगर डाउन आती है तो नेक्स्ट टारगेट क्या होगा, वो ये ब्लू लाइन आप देख सकते हैं दोस्तों, ये है zero point zero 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 two five, ठीक है, ये होगा। उसके बाद फिर अगर आई तो यहाँ तक आ सकती है और ये है टू फोर। वेल ये मैं वन आवर के चार्ट में आपको दिखा रहा हूँ, ठीक है। वैसे अगर इसको चार्ट को चेंज करें, वन डे का कर लें तो फिर आपको सही अंदाज़ा हो जाएगा। वन डे के चार्ट में ऑलरेडी ये मैंने यहाँ पर सेट किए हुए हैं, तो आप खुद देख सकते हैं। ये जो वन आवर में सेट किए थे यहाँ पर ये शो हो रहे हैं, लेकिन यह है कि ये रेंज है दोस्तों, यहाँ पर चलने वाली है प्राइस। इसका मतलब यह है कि आने वाले एक दो दिन मुझे ऐसा लगता है कोई बहुत बड़ा फड नहीं फैल जाए, क्योंकि एक फड आया भी है market में और वो ये है जो बाइडन की एक स्टेटमेंट है, यहाँ पर आप देख सकते हैं। और bubble trouble crypto currency price news, Shiba Inu down today as Bitcoin up after Biden executive order. तो बाइडन ने और कुछ नहीं कहा, सिर्फ ये कहा है कि साइबर अटैक के जो है ना वो बहुत ज़्यादा चांसेस हैं, साइबर अटैक हो सकता है और पूरी दुनिया इसमें परेशान है। और पूरी दुनिया में दोस्तों वो क्या करने जा रहे हैं कि जी एट के नेटो और जी सेवन के जो कंट्रीज़ हैं उनको अपने साथ मिलाकर इस पर कोई स्ट्रेटजी बनाना चाह रहे हैं ताकि साइबर अटैक्स वगैरह से बचा जा सके। तो ये अब देखना ये होगा कि इसका असर कोई crypto करेंसी पर कल को आता है या नहीं, इस पे इसके बारे में मैं अभी कुछ कह नहीं सकता। लेकिन एक न्यूज़ ज़रूर market में आई है जिसका असर कोई अभी तक बिटकॉइन पर शो नहीं हुआ, लेकिन हो सकता है अगर ये चीज़ ज़्यादा मेच्योर हो जाती है तो दोस्तों कल परसों हमें कुछ दिखाई भी दे। उसके लिए आपको चार्ट को देखते रहना चाहिए, चीज़ों को अपने कंट्रोल में रखें तो ज़्यादा बेहतर होगा। मैंने दोस्तों आपको बता दिया है कि अगर आप बाय करना चाहें तो किस तरह कर सकते हैं। मैंने डिफरेंट जो अपनी प्रीवियस तीन चार वीडियोज़ हैं उसमें कंटिन्यूसली ये बताया है कि आप बाय कहाँ पर कर सकते हैं, ठीक है। बाकी सेल की तो बात ही नहीं है, मैं यही कहूँगा आपको कि इसको होल्ड करके रख दें तीन चार पाँच सालों के लिए और फिर जो है ना वो इंतज़ार करें और फिर कमाल देखें कि आपको यहाँ से रिवार्ड क्या मिलता है। I think दोस्तों ये वीडियो ज़रूर आपको पसंद आई होगी। अगर पसंद आई है तो लाइक करें, कमेंट करें, शेयर करें, चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन ज़रूर दबा दें ताकि मैं और आप आपस में जुड़े रहें। टेक केयर, अल्लाह हाफिज़।